हलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का मोगलीज गार्डन में इन सुन्दर सुन्दर पैंजी के फूलों के साथ ये मेरे पैंजी के कुछ फ्लांट्स लगे हुए और देखे कितने अच्छे से कितने सुन्दर कलर्स में फ्लारिंग कर रहे हैं इस तरफ लगे हैं ये मेरे पैंजी का येलो कलर का फ्लार्ड येलो और मेरून शेड में है कितने सुन्दर कितने अच्छे फ्लारिंग कर रहे हैं और ये पुछ पर्पल शेड में है ये दिखिए ये पर्पल शेड में है और ये ये येलो कलर में है येलो शेड में है ये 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 भी यलो शेड में है। ये मिरून और येलो कलर की अभी खिलने वाला है ette ये येलो〜मे रूब ये प्यूर येलो कलर में रह और ये अलग प्लांट है ये श्याय इस लाधka मेरी हच्प Конवाइजिज में रूर का येलो शेड में निकलेंगा यह कुछ पिंकिश कलर में लग रहा है तो फ्रेंट्स अच्छी फ्लाउरिंग लेने के लिए मैंने इसमें क्या किया जब मैं इनको लेकर आई थी तो यह छोटे-छोटे 2-3 इंच के पोदे थे मैं 7-8 पोदे लेकर आई थी तो उस वक्त इनको मैंने यह छोटे-छोटे बॉल्स जो यह फ्री होम डिलिवरी में चोटे-छोटे-बॉल्स आते हैं जिनमे खाना आता है उनको मैंने इस तरह से चोटे-छोटे छेद करके नीचे बॉटन में और इस तरह से लगा दिया तो मै मैंने इनमें क्या डाला। में इनमें कोकोपीट, मिट्टी, थोड़ी सी मेरे गार्डेन की मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट और थोड़ी थोड़ी बिल्कुल एक-एक स्पून में नीम खली ताकि कीड़ा वीड़ा या किसी तरह के कोई भी कीड़े वीड़े का अटेक ना हो वैसे इन पर मैंने कभी देखा नहीं कीड़े का अटेक होते हुए तो इसमें मैंने यह चीजों का mixture बना के और इन छोटे-छोटे बाल्स में लगा दिया पहले मैंने हैंक करना चाहती थी ल तो बहुत संदर लगते हैं तो मैंने इन इस टेवल के ऊपर रखती है नीचे एक एक प्लेट रखती ताकि टेबल जंदी नहों वैसे इसके ऊपर मैंने पॉलेथीन लगाया है तो इस दिखे कितने संदर कलर्स इन में डेली में थोड़ा-थोड़ा पानी डालती हूं क्यो काफी अच्छे से खिलना शुरू कर देते हैं और मैंने इन में क्या डाला मैंने खाद दो जैसे वर्मी कमपोस्ट हो करा ये एक बार जब मिट्टी बनाई है तब ही डाल दे थी उसकी बार में इसमें वर्मे कमपोस्ट या कोई और गौबर की खाद या कुछ खाद ऐसे न कि इसंगर पाली है कि कहीं भी आपको नरसरी में मिल जाएगी तो यह सरसो के खली को फानी में भी ओकर चार Gör में तयार हो जाती다면 इस तरह से पानी में भी हो लेढ़े से मिक्स करके जिर अच्छे से मिक्स करके अच्छी से जाता पानी मिला कि एपने पोधों में बलक्ते पोड़ा दालते हूं HERE द्वाली पैंजी मिनी यह इस तरह से तयार हो जाती है तो इसे जाता पानी में मिला के बेगोल पतला पतला एक दिन लाइट क्रीम कलर का गोल बना के और अपने पोदों में थोड़ा थोड़ा करके वीक में एक बार डालते हूं इससे इंके ग्रोथ अच्छी होती है अच्छ तो इस तरह से इनकी ग्रोथ अच्छी चलती रहती है जब इनकी फ्लाइर जो भी दो तीन दिन चल जाता है एक फ्लाइर तो जब यह स्प्रेंट हो जाते हैं उन्हें हटा दिए नहीं तो यह बीज बनना शुरूर हो जाता है इसके अच्छी प्लाइर के अच्छी खोथ के लिए जो भी स्प्रेंट फ्लाइर उन्हें हटाते रहना चाहिए इसी तरह से इनको ज़्यादा कुछ केर करने की दूरूद नहीं है काफी हाड़े ब्लांट हैं और इसी तरह से मेरे गार्डन को महकाते रहते हैं तो फ्रेंट् अब आगे मैं आपको कुछ और फ्लाइर दिखाते हूं यह देखे रड कलर का पिटूनिया और यह पिंक कलर की यह मेरे गार्डन में बहुत अच्छे से खिल रहे हैं यह स्पैंट हो गया और यह साल्विया भी अभी तक अच्छे से ब्लूम कर रहा है यह मेरे कुछ गुल के बंचे में फ्लास लगे हुए और एक फैंजी का एक पौदा मेरा यहां है इसका कलर बहुत संदर निकल के आया है यह कुछ मेरून रेड यलो और इसमें थोड़ा-थोड़ा बीच में वाइड भी दिखाई दे रहा है और विंका का देखे कितना संदर कलर आया है यह पर प्रकरती को अच्छा बनाते रहे है खुश रही है और देखे प्टूनिया इतना अच्छा से फ्लारिंग कर रहा है यह मैस इसी तरह से मेरे पैंजी के प्लांट्स के बारे में आल्प में आप से बात करना चाती थी आज सुपी से मुझे बहुत संदर लगे थी यह लोगा विडियो अझाने कों गोल Key तो मैंने सचा कि अपने फ्रेंस को के साथ शेयर कर दिया है वीडियो तो ठीक हे खुश रहे मैं और अच्छे चे पेंजी के और और बीच तरह के अब समर प्लांट का सीजन आ गया है मैंने भी कुछ समर प्लांट स्क्रों किया मैं अपको अपनी वीडियो में दिखाऊंगे कुछ अपने आप होगा हैं लास्ट एर के पौदों से बीज गिर गिर के तो बस इसी तरह से आप भी सरसों की खल से अपनी पौई सी फेटिलाइजर बना के रखिए और इस तरह से ये पानी में पानी में मिक्स करके अपने पौदों में डालते हैं आप भी खुश रहेंगे और आपके पौदे भी खुश रहेंगे ज्यादा कुछ केयर करने की इस प्लांट की ज़रूत नहीं है ओकी फ्रेंड्स बाई